ओम शांति। आज बाबा के 22 12 21 के साकार अनमोल मधुर महावाक्य हैं, जिनमें बाबा ने कहा कि बच्चों को मैं भक्ति का फल देने आता हूँ। भक्ति का फल बाबा मिलता और बाबा आकर के ज्ञान देता है। साथ साथ बाबा ने कहा, इस ज्ञान मार्ग में बड़ा उसको कहेंगे जो सर्विसेबल बच्चा है, मन वचन कर्म से सर्विस करता है। तीसरा बाबा ने कहा कि तुम्हें अपना तन मन धन सब कुछ ईश्वरीय सेवा में सफल करना है। तो सुनते हैं बाबा के महावाक्य, मीठे बच्चे, बाप आए हैं तुम्हें भक्ति का फल देने। भक्ति का फल है ज्ञान, ज्ञान से फिर सद्गति होती है। ज्ञान सागर बाप देता है ज्ञान और उस ज्ञान से फिर सद्गति होती है। क्वेश्चन है, इस ब्राह्मण कुल में बड़ा किसको कहेंगे, उसकी निशानी सुनाओ। आंसर है, ब्राह्मण कुल में बड़े से बड़े वह हैं जो अच्छी सर्विस करने वाले हैं, जिन्हें सदैव अपनी उन्नति का ख्याल रहता है, जो पढ़ाई में बहुत पढ़ाई करके बहुत तीखे जाते हैं। ऐसे महावीर बच्चे अपना तन मन धन सब ईश्वरीय सेवा में सफल करते हैं, अपनी चलन पर बहुत ध्यान देते हैं। गीत तूने रात गंवाई सोई के। ओम शांति। ये गीत अनकरेक्ट हैं, भक्ति मार्ग के हैं, दुनिया वालों के हैं। इस दुनिया में तुम जो भी सुनते हो सब अनकरेक्ट अर्थात झूठ है। बाप बैठ समझाते हैं, हे भारतवासी बच्चों, बच्चे जो सन्मुख हैं उन्हों को ही कहेंगे, तुमको अभी मालूम पड़ा है वह भक्ति मार्ग, वेद शास्त्र उपनिषद आदि कितने भक्ति मार्ग में जन्म जन्मांतर पढ़ते आते हैं। गंगा स्नान करते आए हैं, पूछो ये कुंभ का मेला कब से लगता आया? कहेंगे यह तो अनादि है। कब से करते आए हैं ये बता नहीं सकेंगे। उनको यह पता ही नहीं है कि भक्ति मार्ग कब से शुरू होता है। कल्प की आयु ही उल्टी कर दी है। कहते हैं शास्त्रों में लिखा हुआ है ब्रह्मा का दिन और ब्रह्मा की रात, यह एक गीता में ही है। अब बाप समझाते हैं तुम ब्राह्मणों का दिन और रात बेहद का है।
आधा कल्प दिन और आधा कल्प रात। सतयुग त्रेता दिन, द्वापर कलयुग रात। जरूर इक्वल चाहिए। ये चार युग हैं, फिर इक्वल बारह सौ बारह सौ पचास वर्ष के चारों युग, और फिर इक्वल माना आधा आधा पच्चीस सौ वर्ष सतयुग त्रेता दिन है और पच्चीस सौ वर्ष द्वापर कलयुग रात है। आधा कल्प से भक्ति मार्ग शुरू होता है, यह किसी को भी पता नहीं है। सोमनाथ का मंदिर कब बना? पहले पहले सोमनाथ का मंदिर ही बना है। अव्यभिचारी भक्ति के लिए तुम जानते हो आधा कल्प पूरा होता है तब ब्रह्मा की रात शुरू होती है। लाखों वर्ष की बात तो हो न सके। कहते हैं तेरह चौदह सौ वर्ष हुए होंगे, जबकि मोहम्मद गजनवी मंदिर से खजाना लूट कर ले गया। अब तुम समझते हो इस पुरानी दुनिया से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। और और धर्म वाले जो आते हैं वो सब बीच बीच के बाई प्लाट हैं। अभी तो उन्हों की भी अंत है, तमो प्रधान है। कितनी वैरायटी है। सूर्यवंशी फिर चंद्रवंशी हुए, दो कला कम हुई, फिर दूसरे वैरायटी आते गए। इस समय है ही भक्ति मार्ग। ज्ञान से होता है दिन अर्थात सुख, भक्ति से होती है रात अर्थात दुख। जब भक्ति पूरी हो तब ज्ञान मिले। तो ज्ञान देने वाला एक ही ज्ञान सागर बाप है। वह कब आते हैं, शिव जयंती कब मनाई जाती है, यह भी किसी को पता नहीं है। अभी तुमको बाबा बैठ समझाते हैं कि भक्ति कितना समय चलती है, फिर ज्ञान कब मिलता है। आधा कल्प से यह भक्ति मार्ग चलता ही आया है। सतयुग त्रेता में ये भक्ति मार्ग के चित्र आदि कुछ भी होते नहीं, भक्ति का अंश भी नहीं रहता। अब कलयुग का अंत है, तब भगवान को आना पड़ता है। बीच में किसको भगवान मिलता ही नहीं। कहते हैं पता नहीं किस रूप में भगवान मिलेगा। गीता का भगवान अगर कृष्ण है तो वह फिर कब आएंगे राजयोग सिखाने, कब आएगा? तो ये बाबा ने कहा मनुष्य जानते ही नहीं, तो मनुष्यों को कुछ भी पता नहीं है। भक्ति मार्ग बिल्कुल अलग है, ज्ञान बिल्कुल अलग है। गीता में है भगवानों वाच्य, गाते भी हैं हे पतित पावन आओ, तो एक तरफ पुकारते रहते हैं और दूसरे तरफ फिर गंगा स्नान करने जाते हैं।
निश्चय कुछ भी नहीं है कि पतित पावन परमात्मा कौन है। तुम बच्चों को अब ज्ञान मिला है, तुम जानते हो अभी हम योग बल से सदगति पाते हैं। बाबा कहते हैं मामी कम याद करो तो विकर्म विनाश होंगे, मैं गारंटी करता हूँ। पतित पावन बाप कहते हैं मैंने पाँच हजार वर्ष पहले भी ऐसे कहा था। क्या कहा था? हे बच्चे, देही सहित देही के सब संबंधों से बुद्धि योग तोड़ मुझे याद करो। ये गीता के महावाक्य हैं, परंतु गीता मैंने कब सुनाई यह किसी को भी मालूम नहीं है। मैं बतलाता हूँ कि पाँच हजार वर्ष पहले मैंने तुमको गीता सुनाई थी। इस समय सारा मनुष्य सृष्टि रूपी झाड़ जर्जरीभूत अवस्था को पाया हुआ है। तुमको भी अब बाप ने आकर ड्रामा के आदि मध्य अंत का सारे चक्र का राज समझाया है। बाप तो जरूर अंत में ही आएगा ना। तुम जानते हो नई दुनिया की स्थापना, पुरानी दुनिया का विनाश कैसे हो रहा है। अब तुम्हारी बुद्धि में है हम नई दुनिया स्वर्ग के मालिक बनेंगे। ये राजयोग है तो फिर हम प्रजा क्यों बने? जबकि मम्मा बाबा राजा रानी बनते हैं तो हम भी क्यों ना राजा रानी बने। मम्मा तो जवान थी, ये बाबा तो बूढ़ा है, फिर भी सबसे ऊंच पढ़ते रहते हैं ना। जवान तो सबसे तीखे होने चाहिए। बाप कहते हैं मुझे याद करो जितना हो सके, बाकी सबको भूल जाओ। <clears throat> पुरानी दुनिया से वैराग्य। जैसे नया मकान बनता है तो बुद्धि उस तरफ चली जाती है ना, वह आंखों से देखा जाता है, यह बुद्धि से जानते हो। बहुतों को साक्षात्कार भी होता है, बरोबर। बैकुंठ पैराडाइज हेवन भी कहते हैं। जरूर कब था ना, अब नहीं है। अभी फिर तुम राजाई प्राप्त करने के लिए राजयोग सीख रहे हो। पहली पहली मुख्य बात ही यह है, शिव भगवानो वाच्य। कृष्ण तो भगवान हो न सके, वह तो पूरे चौरासी जन्म लेते हैं।
भगवान तो जन्म मरण में आ न सके, वह तो बड़ा साफ है। हम्म, ये बाबा सब बात बताते हैं। कृष्ण की आत्मा पूरे चौरासी जन्म लेती और शिव बाबा भगवान जन्म मरण रहित है। तो बाबा कहते यह तो साफ बात है, कृष्ण का वह रूप सतयुग में जो था वह फिर हो न सके। पुनर्जन्म लेते नाम रूप बदल जाता है। इस समय वो आत्मा तमो प्रधान है। कोई कहे कृष्ण द्वापर में थे, परंतु उनका वह रूप तो द्वापर में हो न सके। द्वापर में पति से पावन बनाने आ नहीं सकता। कृष्ण तो सतयुग में ही रहते हैं, उनको पतित पावन कहा जा सकता। गीता का हा? उनको पतित पावन नहीं कहा जा सकता। गीता का भगवान कृष्ण नहीं, शिव है। वह आते भी जरूर हैं, शिव जयंती भी हैं, जरूर कोई रथ में ही प्रवेश करेंगे। खुद भी कहते हैं साधारण तन में आता हूँ, जिनका नाम ब्रह्मा रखता हूँ। ब्रह्मा द्वारा विष्णुपुरी की स्थापना होती है। महाभारत लड़ाई भी सामने खड़ी है। ये नॉलेज अच्छी तरह बुद्धि में याद रखनी है। बुद्धि में यह याद रहे कि हम स्टूडेंट हैं, बाप पढ़ा रहे हैं, बाकी थोड़ा समय है, फिर बाबा हमको वापस ले जाएंगे। जो अपने को ऊंच बनाएंगे वही ऊंच पद पाएंगे। परंतु माया ऐसी है जो एकदम तबाही बना देती है। कई बच्चों को सर्विस का बहुत शौक है, छोटे छोटे गांव में प्रोजेक्टर लेकर सर्विस कर रहे हैं। बहुत प्रजा बनाते हैं तो खुद जरूर राजा बनेंगे। तो गृहस्थ व्यवहार में रहते पवित्र रहना है, बहुत मेहनत करनी है। माताएं पवित्र बनती हैं तो पति बनने नहीं देते तो झगड़ा चलता है। सन्यासी खुद पवित्र बनते हैं तो स्त्री को छोड़ देते हैं, फिर उनको तो कोई कुछ नहीं कहता कि अपनी रचना को छोड़ क्यों भागते हो। पवित्र बनने के लिए कोई मना नहीं कर सकता। हम किसको घर बार छोड़ने के लिए नहीं कहते हैं, सिर्फ कहते हैं पवित्र बनना चाहिए। इसमें मना क्यों होनी चाहिए, परंतु इसमें ताकत बहुत चाहिए बात करने की। भगवानुवाची, तुम पवित्र बनेंगे तो पवित्र दुनिया का मालिक बनेंगे। इसमें अवस्था बड़ी अच्छी मजबूत चाहिए, मोह आदि नहीं चाहिए।
जो फिर याद पड़ती रहे, बुद्धि योग कुटुंब की तरफ जाता रहे, इसलिए फिर सर्विस लायक नहीं बन सकते। इतनी मजबूत अवस्था चाहिए जो बुद्धि परिवार की तरफ, वस्तुओं की, व्यक्तियों की तरफ नहीं जानी चाहिए और सर्विस के लायक भी बनना चाहिए। यहाँ तो बेहद का संन्यास चाहिए, ये तो कब्रिस्तान है। हमको याद करना है बाप को, वह परिस्तान में ले चलने वाला है। इस ब्राह्मण कुल में जो अच्छी सर्विस करते हैं वो बड़े ठहरे, उन्हों का बड़ा रिकॉर्ड रखना चाहिए, उन जैसी सर्विस करनी चाहिए, तब ऊंच पद पाएंगे। अभी तो अपनी उन्नति का ऊना रहना चाहिए, अपने को देखना चाहिए हम बाबा से वर्षा पाने के लायक बने हैं। बाप आया है पावन बनाकर साथ ले जाने, वह ठुकराएंगे कैसे? बाबा सबसे पूछते हैं तो कहते हैं हम तो महारानी बनेंगे, तो चलन भी ऐसी हो ना। कई तो बहुत अच्छे बच्चे हैं, परंतु जो पुरुषार्थ ही नहीं करेंगे तो क्या पद पाएंगे। हर बात में पुरुषार्थ से ही प्रारब्ध मिलती है। कोई बीमार पड़ जाते हैं फिर ठीक होने से ही दिन रात पुरुषार्थ में लग पड़ते हैं, पढ़ाई में तीखे हो जाते हैं। यहाँ भी सर्विस में लग जाना है। सर्विस की युक्तियाँ तो बाबा बहुत बतलाते हैं, प्रदर्शनी पर समझाने का अभ्यास करो। बाबा तो कहते हैं अपनी उन्नति कर जीवन बनाओ। ये होना रहना चाहिए कि मैंने कितनी सर्विस की, कितनों को आप समान बनाया, किसको आप समान नहीं बनाया तो ऊंच पद कैसे पाएंगे। फिर समझा जाता है प्रजा में चले जाएंगे अथवा दास दासी बनेंगे। ढेर सर्विस पड़ी है। अभी तुम्हारा झाड़ छोटा है, मजबूत नहीं है, तूफान लगने से कच्चे गिर पड़ेंगे। माया बड़ा हैरान करती है। माया का काम है बाबा से बेमुख करना। चलते चलते ग्रहचारी जब उतरती है तब कहते हैं अब तो हम बाबा से पूरा वर्षा लेंगे, तन मन धन से पूरी सेवा करेंगे। कहाँ कहाँ माया गफलत भी कराती है। फिर श्रीमत पर चलना छोड़ देते हैं। फिर कभी स्मृति आती है तो श्रीमत पर चलते हैं। इस समय दुनिया में है रावण संप्रदाय, ये देवता ही हैं राम संप्रदाय। रावण संप्रदाय वाले राम संप्रदाय के आगे माथा टेकते हैं। तुम जानते हो हम विश्व के मालिक थे, चौरासी जन्म लेते लेते हम्म, क्या बन गए, चौरासी जन्म लेते लेते अब क्या हाल हो गया है।
अब बाप सबको पुरुषार्थ कराते हैं, नहीं तो बहुत पछताना पड़ेगा। बाबा पुरुषार्थ करा रहे हैं तो पुरुषार्थ करना चाहिए, नहीं करेंगे तो बहुत पछताना पड़ेगा। हम भगवान की श्रीमत पर नहीं चले। बाबा तो रोज समझाते हैं, बच्चे गफलत मत करो। सर्विस करने वालों को देखते हो कैसे अच्छी सर्विस करते हैं। फलाना फर्स्ट ग्रेड, फलाना सेकंड ग्रेड में सर्विस करने वाले, फर्क तो रहता है ना। बाबा बच्चों को समझाएगा तो सही ना। अज्ञान काल में बाप थप्पड़ भी मारते हैं, यहाँ बेहद का बाप तो प्यार से समझाते हैं। अपनी उन्नति करो, जैसा हो सके पुरुषार्थ करना चाहिए। बाप को खुशी होती है कि पाँच हजार वर्ष के बाद फिर आकर बच्चों से मिला हूँ, राजयोग सिखला रहा हूँ। गीत है ना, तुम भी वही हम भी वही, तो बाप कहते हैं तुम बच्चे भी वही हो। इन बातों को और कोई समझ ना सके। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बच्चों को रूहानी बाप की नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। <coughs> धारणा के लिए मुख्य सार हैं, स्वयं को सर्विस के लायक बनाना है। जो अच्छी सर्विस करते हैं उनका पूरा पूरा रिगार्ड रखना है, अपनी उन्नति का ख्याल रखना है। सेकंड पॉइंट है, तन मन धन से पूरी सेवा करनी है, श्री मत पर चलना है, गफलत नहीं करनी है। वरदान, मास्टर ऑलमाइटी अथॉरिटी की सीट पर सेट रहने वाले सहज और सदा के कर्मयोगी भाव। मास्टर ऑलमाइटी अथॉरिटी की सीट पर सेट रहने वाले सहज और सदा के कर्मयोगी भाव। जैसे किसी मशीनरी को सेट किया जाता है तो एक बार सेट करने से फिर ऑटोमेटिकली चलती है। इसी रीति से मास्टर ऑलमाइटी अथॉरिटी की स्टेज पर स्वयं को एक बार सेट कर दो तो कभी कमजोरी के शब्द नहीं निकलेंगे। हर संकल्प, शब्द और कर्म उसी सेकंड प्रमाण ऑटोमेटिक चलते रहेंगे।
यही सेटिंग सहज और सदा के लिए कर्मयोगी, निरंतर निर्विकल्प समाधि में रहने वाला सहज योगी बना देगी। स्लोगन, मैं की बजाय बाबा बाबा कहना यही याद का प्रूफ है। मैं की बजाय बाबा बाबा कहना यही याद का प्रूफ है। आज की तपस्या की पॉइंट है, समय प्रति समय वैभव के साधनों की प्राप्ति बढ़ती जा रही है, आराम के सब साधन बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन ये प्राप्तियां बाप के बनने का फल मिल रहा है, तो फल को खाते बीज को भूल नहीं जाना, आराम में आते राम नहीं भूल जाना, सच्ची सीता रहना, मर्यादा की लकीर से संकल्प रूपी अंगूठा भी नहीं निकालना, क्योंकि ये साधन बिना साधना के यूज करेंगे तो स्वर्ण हिरण काम कर लेगा। जैसे सीता हिरण के पीछे भागी, पर वो कौन था? माया थी। तो ऐसे ही बाबा ने कई साधन भी हैं बड़े शोभनिक, लेकिन ये बाबा का बनने के बाद फल मिलता है, तो इसलिए साधनों के होते हुए साधना को ना भूलें, अर्थात शिव बाबा को ना भूलें। ओम शांति।